जब घड़ी का कांटा करता है चार बजे का इशारा तो खबरों से हाई हो जाता है पारा। क्यों? क्योंकि चार बजे हम चक्रव्यूह के साथ आपके सामने पेश होते हैं। नमस्कार, Capital TV uttar pradesh में आपका स्वागत है और मैं आपके साथ प्रिया बिष्ट। आज चक्रव्यूह में सबसे पहले बात डिजिटल मीडिया नीति 2024 की, दूसरी खबर योगी सरकार के भ्रष्टाचार के खिलाफ बड़े एक्शन की, तीसरी खबर स्पा सेंटर में चल रहे अवैध काम की और आखिर में बात पुलिस के तगड़े एक्शन की। तो चलिए शुरू करते हैं। पहली खबर योगी सरकार की डिजिटल मीडिया नीति 2024 की है। उत्तर प्रदेश डिजिटल मीडिया नीति 2024 को लागू करने का फैसला लिया गया है। 27 अगस्त को कैबिनेट की बैठक में इस नीति को मंजूरी दे दी गई। Digital media handlers, digital media influencers को एडवर्टाइजमेंट मान्यता कैसे मिलेगी, इससे जुड़ी प्रक्रिया और गाइडलाइन 28 अगस्त को जारी की गई। सरकार जन कल्याण से जुड़ी नीतियों और कार्यक्रमों को अपने लोगों तक पहुंचाने वाले डिजिटल मीडिया इन्फ्लुएंसर को एडवर्टीजमेंट के तौर पर 8 लाख रुपए तक भुगतान करने वाली है। नई Social Media नीति के तहत उत्तर प्रदेश सरकार प्रदेश के अंदर और बाहर से संचालित होने वाले digital media handle, page, channel, account holder, संचालक, डिजिटल मीडिया इन्फ्लुएंसर और कंटेंट राइटर या इनसे जुड़े एजेंसी फर्म के लिए है। सरकार के कार्यक्रमों और योजनाओं की सूचना और कल्याणकारी योजनाओं का लाभ डिजिटल माध्यम से लोगों तक पहुंचाने वालों को उत्तर प्रदेश की सरकार के विज्ञापन सूचना और जनसंपर्क विभाग में जोड़ा जाएगा। फिर इन्हें विभाग में सूचीबद्ध कर नियम के अनुसार एडवर्टीजमेंट दिया जाएगा। दो साल से आपका चैनल होना चाहिए और प्लेटफॉर्म अस्तित्व हो और उसके दस्तावेज भी अपडेट हो। एडवर्टीजमेंट के लिए आप सभी योग्य माने जाएंगे जब आपका चैनल प्लेटफॉर्म दो साल से अस्तित्व में हो, साथ ही दस्तावेज भी अपडेट हो। वहीं विज्ञापन के लिए आप तभी योग्य माने जाएंगे जब आप पर कोई आपराधिक मामला दर्ज ना हो, कोई भी केस ना हो। आपको शपथ पत्र देना होगा। विज्ञापन के लिए आप तभी योग्य माने जाएंगे जब रजिस्टर्ड होने के लिए आपको छह महीने की डिजिटल मीडिया एनालिस्ट रिपोर्ट देनी होगी। आपके पास वीडियो, पोस्ट या कंटेंट आदि बनाने के लिए खुद के शूटिंग से जुड़े सभी उपकरण होने चाहिए। Holder, handler, digital media influencers, content writer या इनसे संबंधित एजेंसी या फर्म को रजिस्टर्ड किया जाएगा। सरकार के सकारात्मक कामों को जनता तक पहुंचाए, सरकार आपके खाते में पैसा पहुंचाएगी। राज्य सरकार फेसबुक, एक्स, इंस्टाग्राम और यूट्यूब जैसे विभिन्न Social Media प्लेटफॉर्म चलाने वाले इन्फ्लुएंसर को उनके सब्सक्राइबर या फॉलोअर्स के आधार पर हर महीने 8 लाख रुपए तक का भुगतान करेगी। इसके लिए चार अलग-अलग श्रेणियां बांटी गई है। एक्स, फेसबुक, इंस्टाग्राम के लिए श्रेणीवार अधिकतम भुगतान 5 लाख, फिर 4 लाख, फिर 3 लाख और फिर 2 लाख हर महीने निर्धारित की गई है। वहीं यूट्यूब पर वीडियो, शॉर्ट्स, पॉडकास्ट के लिए श्रेणीवार अधिकतम भुगतान 8 लाख, 7 लाख, 6 लाख और 4 लाख रुपए हर महीने तय की गई है।
वहीं उत्तर प्रदेश सरकार ने डिजिटल मीडिया नीति 2024 के अंतर्गत अभद्र टिप्पणी पर आजीवन कारावास तक की सजा के प्रावधान को भ्रामक सूचना बताया। बयान के अनुसार यूपी सरकार की ओर से डिजिटल मीडिया नीति में ऐसा कोई प्रस्ताव स्वीकृत नहीं किया गया है। पोस्ट वीडियो कंटेंट आपत्तिजनक नहीं होने चाहिए और अगर ऐसा होता है तो पहले से लागू कानून के अनुसार ही कार्रवाई होगी। खबरों में आगे बढ़ते हैं। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री Yogi Adityanath ने भ्रष्टाचार के खिलाफ बड़ा एक्शन लिया है, जहां भ्रष्टाचार और पद का दुरुपयोग करने वाले अधिकारियों और कर्मचारियों पर मुख्यमंत्री Yogi Adityanath का चाबुक चला है। अब उत्तर प्रदेश की नोएडा और Yamuna Authority में 9 अधिकारियों को सस्पेंड कर दिया गया। इस कार्रवाई से अथॉरिटी के अधिकारियों और कर्मचारियों में हड़कंप मचा हुआ है। वहीं आपको बता दें कि अथॉरिटी के इन अधिकारियों के अलावा 3 अन्य अधिकारियों के खिलाफ भी जांच के आदेश दिए गए हैं। नई ज्वाइनिंग नहीं करने पर शासन ने सभी के खिलाफ ये एक्शन लिया है, ये कार्रवाई की है। औद्योगिक विकास प्रमुख सचिव अनिल सागर ने इस सस्पेंशन के आदेश दिए हैं, जिसके बाद से विभाग में हलचल मच गई है। जिन अधिकारियों को सस्पेंड किया है वो ट्रांसफर का ऑर्डर आने के बाद भी उसी जगह पर जमे बैठे थे। प्रशासन ने विभाग में अनुशासन बढ़ाने के लिए ऐसे सख्त कदम लेने की बात पहले भी कई बार कही है। इन प्रशासनिक अधिकारियों में Noida Authority के सहायक विधि अधिकारी नरदेव, निजी सचिव वीरेंद्र पाल सिंह, सहायक प्रबंधक यूएस फारूक, सहायक विधि अधिकारी सुशील भाटी, प्रबंधक सुमित ग्रोवर, लेखाकार प्रमोद कुमार शामिल हैं। वहीं Yamuna Authority से प्रबंधक अजब सिंह भाटी को सस्पेंड किया गया है। इनके अलावा ग्रेटर Noida अथॉरिटी में सहायक प्रबंधक सुरेंद्र कुमार और प्रबंधक विजय कुमार वाजपेयी को भी सस्पेंड कर दिया गया है। वहीं आपको बता दें कि Noida Authority के 3 अधिकारी डीजीएम विजय रावल, एसएम सत्येंद्र गिरी और सहायक प्रबंधक प्रेम कुमार के खिलाफ विभागीय जांच के आदेश दिए गए हैं। खबरों में आगे बढ़ते हैं। संगम नगरी Prayagraj में पुलिस ने 4 स्पा सेंटरों पर छापेमारी कर वहां से 20 लोगों को हिरासत में लिया। हिरासत में लिए गए लोगों में एक विदेशी युवती के साथ साथ 13 महिलाएं शामिल हैं। पुलिस को इन स्पा सेंटरों में तमाम आपत्तिजनक चीजें भी मिली हैं। पुलिस को शिकायत मिली थी कि इन स्पा सेंटरों में सेक्स रैकेट चलाया जाता है। पुलिस पूरे मामले की तफ्तीश कर रही है और साथ ही पकड़े गए लोगों से पूछताछ भी कर रही है। पुलिस अफसरों का कहना है कि जांच पूरी होने के बाद ही इस मामले में किसी नतीजे पर पहुंचा जा सकेगा। ये चारों स्पा सेंटर शहर के सिविल लाइन इलाके में रोडवेज बस स्टेशन के पास स्थित एक कमर्शियल बिल्डिंग के ऊपर के फ्लोर पर चलते थे। चारों स्पा सेंटर एक ही फ्लोर पर थे। शुक्रवार की शाम को Social Media प्लेटफॉर्म एक्स पर चंद्रशेखर अधिकारी आजाद नाम के यूजर ने कुछ तस्वीरें और वीडियो के साथ Prayagraj के इन स्पा सेंटरों को लेकर पोस्ट किया। Prayagraj पुलिस को टैग करते हुए दावा किया गया कि इन जगहों पर स्पा सेंटर की आड़ में सेक्स रैकेट चलाया जाता है, जिसमें कुछ विदेशी युवतियों को भी शामिल किया गया है।
पोस्ट में चारों स्पा सेंटर के नाम भी दिए गए। जो वीडियो पोस्ट किए गए थे उनमें खुफिया कैमरे से तैयार किया गया था। वहीं इसमें दावा यह भी किया गया कि इन स्पा सेंटरों को मौत के घाट उतारे जा चुके माफिया अतीक अहमद का एक करीबी संचालित करता है। इस पोस्ट पर संज्ञान लेते हुए Prayagraj पुलिस ने एसपी श्वेताभ पांडे के निर्देश पर देर रात इन स्पा सेंटरों पर छापेमारी की। छापेमारी में पुलिस ने यहां से 20 लोगों को हिरासत में लिया है। इनमें 13 महिलाएं हैं। हिरासत में ली गई महिलाओं में एक युगांडा की रहने वाली भी है। हिरासत में लिए गए दो युवकों ने खुद को मैनेजर बताया। बहरहाल पुलिस पूरे मामले की जांच कर रही है। ये पता लगाने की कोशिश की जा रही है कि यहाँ वास्तव में सेक्स रैकेट चलता था या नहीं। फिलहाल इन चारों स्पा सेंटरों को बंद कर दिया गया है। अफसरों का कहना है कि जांच में आरोप सही पाए जाने पर इन्हें सील कर दिया जाएगा और हिरासत में लिए गए लोगों के साथ इनको गिरफ्तार कर कार्रवाई की जाएगी। इनके संचालकों के खिलाफ भी कड़ी कार्रवाई की जाएगी। छापेमारी की इस कार्रवाई से पूरे इलाके में हड़कंप मचा हुआ है। आखिरी खबर पुलिस के तगड़े एक्शन की, जहां गाजियाबाद पुलिस ने टप्पेबाजी की घटना का खुलासा किया है। पैसे दुगने करने के नाम पर ठगी करने वाले गिरोह के छह अभियुक्तों को गिरफ्तार किया है। फर्जी मुद्रा बदलने के नाम पर बदमाशों ने ठगी की थी। इस मामले में यूपी पुलिस में तैनात तीन सिपाही के साथ साथ छह आरोपियों को गिरफ्तार किया गया है। साढ़े बारह लाख रुपए की टप्पेबाजी में गिरफ्तार किए गए अपराधियों के साथ वर्दी में आए पुलिसकर्मी जनपद आगरा, हापुड़, गाजियाबाद के तीनों सिपाही गिरफ्तार किए गए। वहीं जनपद मेरठ के कठोर थाना क्षेत्र का रहने वाला नदीम हिस्ट्री शीटर है, जो टप्पेबाजी का मास्टरमाइंड है। थाना वेब सिटी क्षेत्र में एनएच नाइन डासना आईएमएस के पास 28 अगस्त को 10 लाख की टप्पेबाजी करते हुए पैसे दुगने करने के नाम पर ठगी करने वाले गिरोह के छह अभियुक्तों को गिरफ्तार किया। पुलिस ने आरोपियों के कब्जे से चार लाख छत्तीस हजार की नकदी बरामद की। शिकायत के अनुसार शादाब और उनके भाई मेहराज और बहनोई डॉक्टर मोहतरम को दुबई मुद्रा में पैसे दुगने करने का लालच देकर ठगा गया। आरोपियों ने साढ़े बारह लाख रुपए हड़प लिए। इस मामले में डीसीपी देहात सुरेंद्र नाथ तिवारी ने बताया कि सीसीटीवी की मदद से गाड़ी को ट्रैक किया गया। गहराई से जांच करने में पता चला कि डॉक्टर मोहतरम ने अपने साले मेहराज और मोहम्मद शादाब के पैसे हड़पने की साजिश खुद रची थी। इसमें उनके पिता मोहम्मद आरिफ, नदीम, राशिद और आशु के साथ साथ तीन पुलिसकर्मी भी शामिल थे। पूछताछ के दौरान खुलासा हुआ है कि ठगी की साजिश में तीन सिपाही मुख्य भूमिका में थे। ये तीनों पुलिसकर्मी सचिन, अनिल और संजय अपने पद का दुरुपयोग करते हुए डॉक्टर के साथ मिलकर ठगी को अंजाम दे रहे थे। पुलिसकर्मी हिस्ट्री शीटर नदीम को पहले से ही जानते थे। इन्होंने न केवल ठगी में सहयोग किया बल्कि ठगी के बाद पीड़ितों को डराने धमकाने का भी काम किया, जिससे वो पुलिस के पास शिकायत न कर सके। पुलिस की कड़ी पूछताछ और सटीक इनपुट के आधार पर 30 अगस्त को पुलिस ने डॉक्टर मोहतरम, उनके पिता आरिफ, नदीम और तीन पुलिसकर्मियों को गिरफ्तार किया। पुलिस ने सभी आरोपियों को जेल भेज दिया है और तीनों सिपाहियों के खिलाफ सख्त कानूनी कार्रवाई की जा रही है। चक्रव्यूह में फिलहाल के लिए इतना ही। फिर पेश होंगे सनसनीखेज खबरों के साथ। बाकी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए Capital TV uttar pradesh. नमस्कार।
मैं राजनीति करता नहीं, पर राजनीति को बहुत गहरे तक समझता हूं। मैं लोगों के बीच रहता हूं, लोगों के मन को अच्छे से जानता हूं। पब्लिक और पॉलिटिक्स की हर नब्ज को खूब पहचानता हूं। संघर्ष की सियासत से सत्ता के सिंहासन तक मैं हर खबर से खरा सच निकालता हूं। ना कोई दौड़, ना कोई रेस। Capital TV uttar pradesh.